दोस्तों आज ये वीडियो बनाने का मेरा मेन पर्पज ये था कि जो ये प्रोजेक्ट है concient Hines elevate sector 59 के अंदर, देखो आपको यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी वीडियो देखने को मिल जाएगी, सैंपल फ्लैट देखने को मिल जाएगी, कंस्ट्रक्शन अपडेट आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन उन वीडियो के अंदर बहुत कुछ मिसिंग है जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि यही प्रोजेक्ट में बेनिफिट क्या है और इस प्रोजेक्ट के आसपास की जो लोकेलिटी है वहां पे क्या डेवलपमेंट आने वाली है। डेवलप हो चुका है वो तो आपको पता है, लेकिन क्या डेवलपमेंट आने वाली है जिससे इस प्रॉपर्टी की प्राइसिंग है वो और ज्यादा जाएगी और आपकी रिक्वायरमेंट के अंदर ये प्रॉपर्टी कैसे आएगी। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं। आपको अगर इस प्रोजेक्ट की डिटेल चाहिए दोस्तों तो आप मेरा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो, उसके अंदर आपको ये डिटेलें हैं वो प्रोवाइड है ऑलरेडी, पहले से ही मैं डाल चुका हूं इसके अंदर, तो साइज लेआउट वो आपको पता चल जाएगा। इसमें अगर फेज 1 की मैं बात करूं, थोड़ा सा आपको मैं पीछे लेके चल लूंगा। फेज 1, जब फेज 1 लॉन्च हुआ था तो लमसम 10,500 के रेट से लॉन्च हुआ था। आज अगर मैं उसकी रीसेल देखूं, रीसेल जो होती है लमसम 20,500 की, मोटा मोटा डबल प्रॉफिट आज यहाँ पे आ गया है। ये है फेज 1, ठीक है। और अगर मैं फेज 2, अभी इन्होंने है ना कुछ यूनिट है वो ओपन की है फेज 2 की, तो उसमें जो रेट आता है 3 BHK का 20,500 फ्रेश बुकिंग का, और अगर 4 BHK की बात करूं तो मैं उसके अंदर 22,500 रुपए की फ्रेश यूनिट है, ठीक है। रीसेल भी आपकी 20,500 और फ्रेश भी आपका सेम रेट है। ये क्यों है, रीजन है इसका। देखो, एक तो सबसे पहली बात ये है कि जितने भी जो नए प्रोजेक्ट आ रहे हैं एक्सटेंशन रोड पे, वो 20,000 प्लस के ही रेट से आ रहे हैं, ठीक है। अभी जैसे कॉन्सेंट हाइन्स 62 में ही लॉन्च करने वाला है, वो 20,000 प्लस के रेट से लॉन्च करेगा 62 सेक्टर में। रीजन क्योंकि वो अपनी प्रॉपर्टी, जो ये प्रॉपर्टी है, इससे कस्टमरों ने बहुत ज्यादा ROI earn की है। उसमें इसमें जो कॉन्ट्रैक्टर है टाटा, यानी टाटा इसको बना रहा है। पहली बात तो ये आपका प्रीमियम है। दूसरा, कॉन्शियंट की अगर मैं बात करूं, कॉन्शियंट एक इंडियन कंपनी है और उसके कई जैसे कि एजुकेशनल में है, उन्होंने कई ऐसे अपार्टमेंट जैसे एक्सटेंशन रोड पे ही बना रखे हैं, आपका द्वारका एक्सप्रेसवे पे भी है। दूसरा, हाइंस एक इन्वेस्टमेंट कंपनी है यूएस की, जिसने वन होराइजन आपका डीएलएफ के साथ बना रखा है। तो ये दोनों मिलके इस प्रोजेक्ट के अंदर काम कर रहे हैं, ठीक है। आपके ये भी एक नंबर के ग्रेड है, दूसरा आपका टाटा है। तो पहली बात है बनाने वाला ओके है, और जो कॉन्ट्रैक्ट जो बना के आपको मकान प्रोवाइड कराएगा वो भी ओके है, कोई ऐसी दिक्कत है नहीं कि जिससे प्रॉपर्टी आपकी स्टक हो या आपको एप्रिसिएशन ना मिले। जो आज 20,000 रुपए की जो रीसेलिंग है उसका रीजन ही यही है कि एक तो लोकेशन बहुत प्रीमियम है, दूसरा है कि आपका जो कॉन्ट्रैक्टर है टाटा, वो भी ट्रस्टेबल है, जिससे लोगों ने यहाँ पे थोड़ा सा जो ट्रस्ट है वो गेन किया है यहाँ पे, और उसी हिसाब से यहाँ पे प्राइस है उसमें इंक्रीज हुआ है। लेआउट वगैरह अच्छे हैं, डिजाइन अच्छा है, लैंडस्केप इसका अच्छा है, बेसमेंट टनल है, सीधी गाड़ी बेसमेंट में जाएगी, ग्राउंड पे कोई आपका व्हीकल मूवमेंट है ही नहीं, ठीक है। 60 मीटर रोड से एंट्री है प्रोजेक्ट के अंदर। और <clears throat> इसके अंदर एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ, अभी जो प्रोजेक्ट आने वाला है 62 के अंदर, वो डायरेक्टली लॉन्च होना है, ठीक है, रेरा आते ही प्रोजेक्ट लॉन्च हो जाएगा। अब बात करते हैं इस प्रोजेक्ट की यूएसपी की, आज भी अगर खरीदे तो क्यों खरीदे। पहली बात, जो ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट जैसा नेक्स्ट जो 4 ईयर है, ठीक है, कोई डिलीवर्ड प्रोजेक्ट नहीं है, सिर्फ यही होगा। वो अगर एक एक्स्ट्रा प्रोजेक्ट मैं लेके चलूं जिसके अंदर आता है आपका ट्रम्प टावर, वो तो फिर अलग ही जेंट्री होगी, ठीक है, इसको तो हम छोड़ ही देते हैं क्योंकि ये तो अलग शेप में चलता है, या तो रीसेल ही आज 25,000 रुपए की है। उसके बाद अगर नेक्स्ट 4 साल तक आप आगे देखोगे तो सिर्फ यही प्रोजेक्ट आपको डिलीवर हो रहा है इस कैटेगरी के अंदर, लग्जरी के अंदर, ठीक है। तो आज अगर आप एक फ्रेश प्रोजेक्ट के अंदर प्रॉपर्टी देखेंगे तो भी 20,000 रुपए प्लस के रेट की पड़ेगी फ्रेश, जो कि मिलेगी अगले 4 साल में। अगर आप एक रेडी टू मूव प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो भी आपको 20,000 रुपए के राउंड पड़ती है, जो कि पोजीशन अभी फेज 1 की जो पोजीशन है अभी दिसंबर के अंदर है, और फेज 2 की जो पोजीशन आएगी वो आएगी नेक्स्ट ईयर दिसंबर के राउंड। तो प्रॉपर्टी आपकी जल्दी मिल रही है, अगर आपको रहना है, जल्दी जल्दी शिफ्ट होना चाहते हो प्रॉपर्टी के अंदर, तो ये ऑप्शन आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट पड़ता है। पहली बात तो कि प्रॉपर्टी भी नहीं है और ठीक रीजनेबल प्राइस है, प्राइस तो बढ़ना ही है। मैं आगे डिस्कस करूंगा एक्सटेंशन रोड के प्राइस को लेके कि ये प्राइस आपके हैं वो महंगे हैं या सस्ते हैं, क्यों वैल्यूएबल है। अभी तो बहुत कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना। तो अगर आप एक सेल्फ यूज के लिए देख रहे हैं तो प्रॉपर्टी ओके है, तो आप यहाँ शिफ्ट हो सकते हैं। दूसरा, अगर फ्रेश प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्टमेंट के तौर पे देखते हैं तो वो आपकी फंडिंग पे डिपेंड करता है कि आपकी जो फंडिंग है वो किस हिसाब की है। अगर आपकी फंडिंग इसमें मैच होती है तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है यहाँ परफेक्ट बैठ जाएगी। अगर फंडिंग थोड़े दूसरे तरह की है तो ये इन्वेस्टमेंट रॉन्ग है। फिर आपको क्या करना है, जो फ्रेश जो प्रोजेक्ट आ रहा है इनका, उसके अंदर जाना पड़ेगा आपको, उसमें आपको टाइम मिलेगा इन्वेस्टमेंट करने का, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं आपको शिफ्ट होना है तो इसमें ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा साइज मैं बता देता हूं, 3 BHK का इसमें 2095 और 2295 का साइज है वो अवेलेबल है, ठीक है। अभी अब इसमें लिमिटेड है, वो सोल्ड हो जाएंगी। दूसरा है कि एक इसमें ना 4 BHK का साइज भी बच जाता है, अगर ट्राई करना चाहते हो। लेआउट आपको TELEGRAM CHANNEL में मिल जाएंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां जाके आप लेआउट डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं जी एक्सटेंशन रोड के जो प्राइस है वो कैसे चल रहे हैं। I think वो ये चीजें आपको ज्यादातर वीडियो में है ना वो देखने को नहीं मिल देंगी। आपको साइट विजिट वगैरह ये सारी चीजें है ना, जैसे कि सैंपल फ्लैट किस हिसाब का डिजाइन हो, यूट्यूब पे वीडियो काफी भाइयों ने डाल रखी है, आप वो देख सकते हैं। अब बात करते हैं एक्सटेंशन रोड पे रेट की। जो अगर मैं पिछले 7 से 8 साल पहले की अगर मैं बात करूं, जो प्रोजेक्ट 7-8 साल पहले आ चुके हैं, रेडी टू मूव है, उनकी अगर रीसेलिंग देखी जाए, रीसेल जो है वो लमसम 16,000 से लेके 17,000 रुपए है। आप मानते हो इस बात को कि 16-17 हजार रुपए रीसेलिंग है पुराने प्रोजेक्टों की। अगर मैं आज से और पिछले 5 साल के जो प्रोजेक्ट है उनकी रीसेलिंग की बात करूं तो 20,000 से लेके 25,000 रुपए, हाँ 25,000 रुपए तक की रीसेल है, ये भी आप मानते होंगे। 20,000 में हाइंस लगा लो, 25,000 रुपए में ट्रम्प टावर लगा लो, एक एवरेज निकालते हैं सभी की, तो एक्सटेंशन रोड पे 20,000 रुपए की रीसेलिंग चल रही है, ये एक एवरेज है। तो 20,000 रुपए की रीसेलिंग भी उतनी ही है और आपकी जो फ्रेश प्रॉपर्टी आ रही है वो भी इतने ही की है। तो अगर आज हम हाइंस बाई भी कर रहे हैं अगर सेल्फ यूज के लिए तो बुरा नहीं है। दूसरा, अगर हम नई प्रॉपर्टी बाई कर रहे हैं वो भी बुरी नहीं है, क्योंकि वो आगे 4 साल के रेट पे जाएगी। आज रेडी टू मूव ले रहे हैं क्योंकि प्रॉपर्टी के अंदर जल्दी हम देख के मूविंग जल्दी हो रहे हैं और पैसा फंडिंग लोन वगैरह वो तुरंत हो ही रहा है। प्रॉपर्टी समझ में भी आती है, ट्रस्ट भी होता है। देखो कई जगह आपके फैक्टर थोड़े से बदल जाते हैं, जब रेडी टू मूव प्रॉपर्टी में जाते हैं तो दूसरे लगते हैं और नई प्रॉपर्टी के अंदर जाते हैं तो चीजें बदल जाती है। तो एक पॉइंट है। तो आज एक्सटेंशन रोड के ऊपर जो रेट जो है ट्रेड करता है वो 20,000 रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से ट्रेड करता है, ठीक है। अब बात करते हैं जी इस लोकेशन की क्या है। देखो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप चीजों को आगे लेके चल रहा हूँ। अब बात करते हैं जी आपने यहाँ पे प्रॉपर्टी खरीद ली तो आगे आने वाला जो फ्यूचर है वो कैसा दिखने वाला है। देखो जी अपनी जो DLF की जो साइबर सिटी है ना, जो अभी रेडी है, वो लमसम 110 एकड़ की है, ठीक है, एग्री हो। और इसी 110 एकड़ की जो साइबर सिटी है इसने पूरे गुड़गांव के अंदर डेवलपमेंट को बढ़ा दिया है, लोगों को ले आए हैं, प्रॉपर्टी के हाई प्राइस है वो हाई हो चुके हैं। अब सेक्टर में बात करूं, सेक्टर 58, 59 और 59 के बगल में लगता है 63A और फिर सेक्टर 60 और 61, ये जो 4 से 5 जो सेक्टर आप जो देख रहे हैं, ये अपने आप में ही एक सब सिटी है। जैसे है DLF phase 5, मानते हो ये ऐसे डेवलप होनी है। क्यों होनी है? क्योंकि जो सेक्टर 63A है वो SEZ है बनेंगे, और जो लैंड है वो टोटल 250 एकड़ की है, जिसमें पूरे SEZ आने लग रहे हैं, बन रहे हैं, आगे भी आएंगे। तो ये एक जो सिटी है ये प्रॉपर आपकी जो साइबर सिटी है उससे भी ऊपर ये सिटी बनने वाली है। तो ये एरिया ऑटोमेटिक डेवलप होगा, यहाँ एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा, प्रॉपर्टी के रेट भी बढ़ेंगे। दूसरा, जब अगर मैं इन सेक्टरों की बात करूं तो ये आईडीओ सिटी के अंदर आते हैं, यानी यहाँ पे सबसे मेजर जो लैंड बैंक ये है वो आईडीओ सिटी एक प्लान था जो आईडीओ के द्वारा बनाया गया था। तो ये एक उभरती हुई सिटी है एक्चुअल में इन्हीं सेक्टरों की। तो यहाँ पे अभी जो मेजर जो डेवलपमेंट आने वाली है, आपको ये बता देता हूँ कि अपकमिंग क्या है। प्रोजेक्ट आने वाले हैं जो आगे, वो आएंगे ओबराय रियलिटी, दूसरा आएगा जी एक्सपीरियन यहाँ पे लेके आने वाला है प्रोजेक्ट, तीसरा यहाँ पे आ गया जी आपका, यहाँ तीसरा प्रोजेक्ट है यहाँ पे आ जाएगा सिल्वर ग्लेड का, ठीक है। चौथा प्रोजेक्ट एक और जो आएगी वो आएगी जी पुरी के द्वारा। तो ये 4 से 5 ऐसी डेवलपमेंट है जो वहां पे नियर बाय में इसके आसपास में है, वो आने वाली है। तो आज आप सोच सकते हैं कि आप बहुत राइट टाइम पे है। अगर आप स्टार्टिंग में नहीं इस एरिया को ट्रैक कर पाए तो अब भी कोई ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, आप इस एरिया को ट्रैक करके एक बेटर इन्वेस्टमेंट है वो ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये एरिया ही एक अलग सिटी यहाँ पे डेवलप है वो होने वाली है। और ऐसी छोटी छोटी सिटी गुड़गांव के अंदर बहुत बसने वाली है और हर सिटी इस हिसाब से बसाई जाएगी। आपका कमर्शियल बगल में होगा, एजुकेशनल बगल में होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ अभी होना है दोस्तों। किसी दिन आपको मास्टर प्लान दोबारा से समझाऊंगा, उसके अंदर कुछ प्लान है वो बदल गए हैं, यानी कुछ जो डेवलपमेंट के जो पार्ट होने हैं वो चेंज हो गए हैं और धीरे धीरे कवर करेंगे। अगर आप सीखना चाहते हो रियल एस्टेट के बारे में तो दूसरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, जो मेरा मैंने दूसरा लर्निंग का सेशन उसमें करता हूं, उसके अंदर प्रॉपर मैं अभी सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं। अपनी जो थर्ड जो डेवलपमेंट हुई थी वो सेक्टर 58 से लेके 115 सेक्टर तक की डेवलपमेंट बनाई गई थी फेज 3 के अंदर गुड़गांव की। उसके अंदर मैं क्या करूंगा कि एक एक जो सेक्टर है उसकी इंटरनल जो डेवलपमेंट है, जो अभी तक आपने लोगों ने शायद नहीं देखी होंगी, वो एक एक सेक्टर को कवर करने वाला हूं उसी चैनल के ऊपर। तो आप दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इस चैनल के ऊपर मैं सिर्फ जो प्रोजेक्ट आने वाले हैं वही वीडियो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग। तो आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हमारे पास अब भी कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंटें हैं जो आने वाली है, लेकिन हम पहले ही अपने जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनको पहले ही एंटर कर देते हैं, ठीक है। तो उनको हम प्रॉपर तरीके से कंसल्ट करते रहते हैं टाइम टू टाइम कि आपको किस टाइप की इन्वेस्टमेंट, किस टाइप का फंड है वो करना चाहिए। आज का हमारा जो बेसिकली जो टॉपिक था वो ये था कि कॉन्शियंट जो हाइंस एलिवेट 59 का जो प्रोजेक्ट है ये बहुत प्रीमियम प्रोजेक्ट है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट जैसी जो डिलीवरी जो आने वाली है 4 साल के अंदर वो अभी नहीं है। सिर्फ यही एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें आप जा सकते हैं, जल्दी शिफ्ट हो सकते हैं और एक इन्वेस्टमेंट है के तौर पे आप प्रॉपर्टी भी ले सकते हैं और एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट भी है वो कर सकते हैं। तो आप ट्राई कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी आप चाहिए तो आप एप्लीकेशन फॉर्म आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वो आप भर सकते हैं। Thank you दोस्तों।